Myself Neeru Gupta, Associate Professor, Department of Chemistry, Government MS College, Bikaner. Students, आपका आज के लेक्चर में स्वागत है। हम बीएससी पार्ट 1 के फर्स्ट पेपर यानी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सेकेंड यूनिट के फर्स्ट चैप्टर की स्टडी कर रहे हैं और हमारा ये जो चैप्टर है वो केमिकल बॉन्डिंग से रिलेटेड है, जिसमें हमने कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, वीबीटी क्या है, वीबीटी के क्या पॉस्टुलेट्स रहे, वीबीटी के क्या लिमिटेशंस हैं, किस तरह से हम कोवेलेंट बॉन्ड में डायरेक्शनल कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाते हैं और संकरण क्या होता है, ये लेक्चर्स में हम पढ़ चुके हैं। आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ hybridization यानी संकरण के प्रकार। स्टूडेंट्स, हमने अपने पिछले लेक्चर में कॉन्सेप्ट ऑफ hybridization यानी कि hybridization की परिकल्पना की बात की थी। हम उसे एक बार रिपीट कर लेते हैं। एक्चुअली संकरण या hybridization संयोजकता बंध सिद्धांत यानी कि वीबीटी का ही एक एक्सटेंशन कहलाता है। ये एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है वैसे तो, जो कि अणुओं की या मॉलिक्यूल्स की ज्योमेट्रिकल शेप्स को समझाने के लिए पॉलिंग ने प्रस्तुत की थी। डेफिनेशन हमने इसकी कल पढ़ी थी अकॉर्डिंग टू पॉलिंग, यानी किसी परमाणु में परमाणु के संयोजकता कोश यानी कि वैलेंस शेल के लगभग समान ऊर्जा के लेकिन अलग-अलग आकृति वाले एटॉमिक ऑर्बिटल्स परस्पर मिश्रित होकर जब समान आकृति और ऊर्जा वाले उतनी ही संख्या के नए कक्षक बनाते हैं तो उन कक्षकों को संकरित कक्षक या हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं और इस प्रक्रिया को संकरण या hybridization कहते हैं। और कल हमने इसके कुछ नियमों के बारे में भी बात की थी। आज हम टाइप्स ऑफ hybridization में मुख्य रूप से दो प्रकार के संकरण को, अ, पढ़ेंगे, जिसमें पहला है एस पी hybridization या एस पी संकरण। When one s and one p orbital of an atom mix together, they give rise to two hybrid orbitals. जब sp संकरण में जब एक s और एक p orbital आपस में मिश्रित होकर समान ऊर्जा और समान आकार के दो नए संकरित कक्षक बनाते हैं, उसे sp संकरण या sp hybridization कहते हैं और बनने वाले ऑर्बिटल्स को sp hybrid orbitals या sp संकरित कक्षक कहते हैं। The two sp hybrid orbitals are linear. ये दो, दोनों संकरित कक्षक एक सीधी रेखा में होते हैं या इनकी आकृति लीनियर रेखीय होती है, जिसका मतलब है कि दोनों हाइब्रिड ऑर्बिटल के बीच जो बनने वाला कोण है, जो बनने वाला एंगल है, वो 180 डिग्री का होगा और दोनों ही में 50 प्रतिशत गुण आयन एस के होंगे और 50 प्रतिशत गुण पी के होंगे। इस चित्र में आप देख रहे हैं एक एस ऑर्बिटल है और एक पी एक्स ऑर्बिटल है। इन दोनों के बीच जब मिक्सिंग से, संकरण से दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बने तो वो हाइब्रिड ऑर्बिटल 180 डिग्री के कोण पर स्थित हैं। अब हम इस हाइब्रिडाइजेशन से, एसपी hybridization से BeCl2 का बनना समझा सकते हैं। hybridization में BeCl2 में अगर हम किसी भी मॉलिक्यूल की बात करें तो संकरण को निकालने का एक बड़ा आसान तरीका होता है। जिस भी मॉलिक्यूल का या जिस भी अणु का संकरण हमें ज्ञात करना है, उसमें सबसे पहले हमें केंद्रीय परमाणु को चुनना होता है। BeCl2 में केंद्रीय परमाणु Be है और Be का निम्नतम अवस्था में इलेक्ट्रॉनीय विन्यास होता है one s two, two s two, two p orbital इसका खाली है। यानी कि ग्राउंड स्टेट में निम्नतम अवस्था में बेरिलियम के पास कोई अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ये बंध शायद ना बना पाए, लेकिन बेरिलियम दो क्लोरीन के साथ एक sp hybridization के द्वारा एक स्टेबल मॉलिक्यूल या एक स्थायी अणु बनाता है। इसका मतलब ये है कि एक्साइटेड स्टेट में या उत्तेजित अवस्था में बेरिलियम का टू एस से एक इलेक्ट्रॉन टू पी में चला जाता है। अब हम देख रहे हैं कि टू एस और टू पी दोनों में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। ये टू एस और टू पी जिनमें दोनों में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, ये परस्पर मिश्रित होते हैं, mix together to form new hybrid orbitals. Two s p hybrid orbital जिनकी ऊर्जा समान है और दोनों ही में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। अब यहाँ बेरिलियम दो सिग्मा बॉन्ड बनाएगा और ये दो सिग्मा बॉन्ड कैसे बनेंगे ये हम इस चित्र से और आसानी से समझ पाएंगे। Before the bond formation, two s and two p orbitals of beryllium hybridization hybridize to form two sp hybrid orbital which overlap with the p orbital of chlorine atom. ये जो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बने हैं बेरिलियम के टू एस और टू पी कक्षकों के आ, मिक्स होने से, वो ओवरलैप करेंगे, वो अतिव्यापन करेंगे क्लोरीन के पी ऑर्बिटल के साथ। The half filled three p z orbital of each chlorine atom overlap with sp hybrid orbital of beryllium to form BeCl2. यानी कि ये जो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बने हैं ये क्लोरीन के थ्री पी जेड ऑर्बिटल में, जो कि हाफ फिल्ड है, अर्थात उसमें एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, उसके साथ ओवरलैप करते हैं, उसके साथ अतिव्यापन करते हैं और एक BeCl2 का अणु या एक मॉलिक्यूल प्राप्त होता है।
अब ये दोनों हाइब्रिड ऑर्बिटल 180 डिग्री सेंटीग्रेड 180 डिग्री के कोण पर उपस्थित हैं, तो इसलिए बनने वाले मॉलिक्यूल यानी कि B E C L two की आकृति कैसी होती है, रेखीय होती है। इसे हम इस चित्र द्वारा समझ सकते हैं। इस डायग्राम में आप देख रहे हैं S P hybrid orbitals, S P hybrid orbitals chlorine के पी जेड के साथ अतिव्यापन दिखाया गया है और इस अतिव्यापन से B E C L two का मॉलिक्यूल बना, जिसमें 180 डिग्री का कोण या एंगल आप देख पा रहे हैं। अब हम इसी आधार पर जैसे हमने एस पी hybridization पढ़ा है, उसी तरह से हम एस पी टू hybridization या एस पी टू संकरण की बात करते हैं। जब एक एस और दो पी ऑर्बिटल किसी भी परमाणु के कंबाइन होते हैं, मिक्स होते हैं, तो तीन S P two hybrid orbital प्राप्त होते हैं और ये प्रोसेस, ये प्रक्रिया एस पी टू संकरण कहलाती है। तीनों ही बनने वाले हाइब्रिड ऑर्बिटल समान ऊर्जा और समान आकृति के होते हैं। हर एक ऑर्बिटल में एक तिहाई गुण एस ऑर्बिटल के और दो तिहाई गुण पी ऑर्बिटल्स के होते हैं और चूँकि सभी orbital S P hybrid S P two hybrid orbital समान तल पर उपस्थित हैं और उनके बीच बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का है, तो बनने वाले मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर ट्राइएंगुलर प्लेनर या त्रिकोणीय होती है, त्रिभुजीय या समतल त्रिकोणीय होती है। यहाँ हम एस पी टू hybridization से S P two hybrid orbital का बनना इस डायग्राम से समझ सकते हैं। एक एस ऑर्बिटल है, दो पी ऑर्बिटल हैं, तीनों कंबाइन हुए और मिक्स होकर एक हाइब्रिड ऑर्बिटल्स जो कि एस पी टू hybridization से बना है उसकी संरचना हमें प्राप्त हुई, जहां हम बॉन्ड एंगल देख पा रहे हैं 120 डिग्री का। अब इस एस पी टू hybridization से हम बी सी एल थ्री का निर्माण समझा सकते हैं। बी सी एल थ्री में सेंट्रल एटम है बोरोन। बोरोन का निम्नतम अवस्था में इलेक्ट्रॉनीय विन्यास होता है one S two, two S two, two P one. Ground state में बोरोन के पास सिर्फ एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, यानी कि इसकी कोवैलेंसी एक होनी चाहिए, लेकिन इसकी कोवैलेंसी तीन होती है। इस कोवैलेंसी को प्राप्त करने के लिए टू एस से एक इलेक्ट्रॉन प्रमोट हो जाता है या एक्साइट हो जाता है टू पी ऑर्बिटल में। ये हम देख रहे हैं टू एस से एक इलेक्ट्रॉन टू पी में चला गया और अब इन तीनों ऑर्बिटल्स में एक टू एस और दो पी में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। ये टू एस और टू पी ऑर्बिटल्स परस्पर मिश्रित होकर तीन S P two hybrid orbitals या तीन एस पी टू संकरित कक्षकों का निर्माण करते हैं, जो 120 डिग्री पर उपस्थित हैं।
In this way three orbitals, जिसमें कि एक टू एस है और दो टू पी है, ये बोरोन के हाइब्रिड, बोरोन के सेंट्रल एटम में हाइब्रिडाइज होकर या संकरित होकर तीन S P two hybrid orbital बना लेता है, जो क्लोरीन के थ्री पी जेड के साथ अतिव्यापन करता है। S P two hybrid orbitals which overlap with the p orbitals of chlorine. The half filled three p z orbital of each chlorine atom overlaps to form B C L three. अब चूँकि ये तीनों S P two hybrid orbital एक सौ बीस डिग्री पर हैं, परस्पर एक दूसरे से 120 डिग्री के कोण पर स्थित हैं, तो बनने वाले मॉलिक्यूल की बी सी एल थ्री, यहाँ गलती से बी सी एल टू है, बी सी एल थ्री की जो आकृति होती है वो ट्रायंगुलर प्लेनर होती है या समतल त्रिकोणीय होती है। इस तरह से हम इस डायग्राम से इस परमा, इस मॉलिक्यूल का, इस अणु का बनना समझ सकते हैं। बोरोन के तीन संकरित कक्षक हैं जो S P two hybrid orbital हैं, जो एक एस और दो पी के कॉम्बिनेशन से हमें प्राप्त हुए हैं। ये तीनों संकरित कक्षक तीन क्लोरीन के थ्री पी जेड ऑर्बिटल के साथ अतिव्यापन दिखा रहे हैं और बनने वाला B C L three molecule जिसकी की <clears throat> आकृति ट्रायंगुलर प्लेनर है और बनने वाले मॉलिक्यूल में बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का है, ये हम इस एस पी टू संकरण के द्वारा समझा सकते हैं। तो हम इन एस पी और एस पी टू hybridization, जो कि हम टाइप्स ऑफ hybridization के फर्स्ट पार्ट में पढ़ रहे हैं, इसमें दो बातें आपको ध्यान रखनी है। जो सिंबॉलिक टर्म हम बोल रहे हैं एस पी या एस पी टू या आगे हम S P three, D S P two, S P three D two, ये जो हम बोलेंगे ये क्या इंडिकेट करते हैं? ये सब सिंबल्स ये प्रदर्शित करते हैं कि संकरण में कौन-कौन से कक्षक भाग लेने वाले हैं और उस आधार पर उसका संकरण और उससे बनने वाले मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर हमारे आने वाले टॉपिक्स में आपको और अच्छे से क्लियर होती जाएगी। I hope कि आपको कल कॉन्सेप्ट ऑफ hybridization के बाद आज जब हमने ये टाइप्स ऑफ hybridization में दो प्रकार के संकरण की बात की, वो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे के hybridization एस पी थ्री और डी एस पी टू के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।